नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज का वीडियो स्टूडेंट्स के लिए नहीं बल्कि मेरे टीचर साथियों के लिए उपयोगी रहने वाला है। कोविड नाइन्टीन के इस दौर में हम ऑनलाइन टीचिंग करना तो सीख गए हैं, हमने डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ को भी अडेप्ट कर लिया है, लेकिन online test कैसे लिया जाए ये अभी भी हमारे लिए एक प्रॉब्लम है। हम लोग जो मीडियम यूज़ कर रहे हैं, पहला तरीका तो ज़्यादातर टीचर्स जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो ये है कि हम एक क्वेश्चन पेपर बनाते हैं और उसे पीडीएफ फॉर्म में अपने स्टूडेंट्स को सेंड कर देते हैं। स्टूडेंट सॉल्व करते हैं और आ, वो हमें फिर से पीडीएफ फॉर्म में उसे भेज देते हैं, हम चेक करते हैं और उनके मार्क्स उनको प्रोवाइड करवाते हैं। तो पहली बात, ये एक बहुत टाइम टेकिंग मेथड है। सेकंड, बहुत इंपॉर्टेंट कि हम जानते हैं कि ये इस तरीके में बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी नहीं आ पाती है, बच्चे चीट करते हैं और किसी भी तरह से हमें सॉल्यूशन भेज देते हैं। दूसरा तरीका जो इस्तेमाल हो रहा है वो गूगल फॉर्म्स के थ्रू है। गूगल फॉर्म्स में आप एक online multiple choice questions test तैयार करते हैं जिसमें हमें क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करना होता है। ये तरीका अच्छा तरीका है जो काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करना इसमें भी एक चैलेंज है। और ख़ास तौर पे हमारे साइंस के जो सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इनमें क्वेश्चन पेपर तैयार करने के लिए न्यूमेरिकल फॉर्म में आपको क्वेश्चन को लिखना या फिर इक्वेशंस को ही लिखना, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। आज मैं आप लोगों से तीसरा तरीका यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ जो मैंने अपने स्टूडेंट्स के साथ अप्लाई किया और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, मैं सेटिस्फाई हुई इस मीडियम से। तो ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। पूरी प्रोसीजर को समझने के लिए आप वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ और लोगों से भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आज मैं आपको online test करने की जो मेथड बता रही हूँ, इसमें मैं my C B S E guide test generator इस तरीके का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसकी हेल्प से आप पाँच मिनट में अपने क्वेश्चन पेपर तैयार कर सकते हैं। आप एम सी क्यू बेस का भी क्वेश्चन पेपर तैयार कर सकते हैं या फिर सब्जेक्टिव भी कर सकते हैं। बच्चों के लिए वर्कशीट भी बना सकते हैं और उन्हें पी डी एफ फॉर्म में भी क्वेश्चन पेपर भेज सकते हैं। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आपको क्वेश्चन पहले से ऑटोमेटिक फीड किए हुए कई क्वेश्चंस मिलेंगे। हज़ारों क्वेश्चंस वहाँ पर हैं जो डिफरेंट बोर्ड के wise, Uttarakhand board, C B S E board, I C S E board wise, U P board wise हैं और सब्जेक्ट वाइज हैं, क्लास वाइज हैं। तो आप क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के किसी भी क्लास के किसी भी सब्जेक्ट के लिए किसी भी तरह का क्वेश्चन पेपर यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं।
जब आप ये क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करते हैं, इसका लिंक आप बच्चों को भेजते हैं। ये बहुत यूज़र फ्रेंडली है, बच्चे आसानी से आंसर देते हैं और जैसे ही वो आंसर सबमिट करते हैं, आपको इसमें चेक करने की जहमत नहीं उठानी है, आपको रिज़ल्ट और ऑटोमेटिकली चेक होकर आपके पास आ सकता है। तो ये बहुत ही टाइम सेविंग तरीका है, मुझे बहुत पसंद आया। चलिए सीखते हैं। अब मैं आ जाती हूँ अपने मोबाइल मोबाइल की स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ऑन करूँगी और यहाँ पर टाइप करूँगी my C B S E guide test generator. तो ये सजेशन में आ गया है, ये मैंने ओपन कर लिया। ये फर्स्ट वाली जो वेबसाइट दिख रही है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर मैं पहले लॉगिन कर चुकी हूँ, इसलिए मुझे वेलकम दिव्या भट्ट करके दिखा रहा है। आप अगर पहली बार लॉगिन करेंगे तो फेसबुक, जीमेल और किसी और ईमेल के थ्रू लॉगिन करने का ऑप्शन देगा। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो नेक्स्ट में आपको अपनी कुछ बेसिक डिटेल्स डालनी होंगी, नेम, ऑक्यूपेशन, इंस्टीट्यूट वगैरह वगैरह, और उसके बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जाके जनरेट न्यू क्वेश्चन पेपर का ऑप्शन दे रहा है, मैं यहाँ जाऊँगी स्टार्ट में। तो ये मेरा ओपन हो गया है, इस तरह का पेज खुलेगा। तो फर्स्ट स्टेप है इसका क्रिएट अ न्यू टेस्ट। इसमें हमें तीन ऑप्शंस मिलते हैं, पीडीएफ क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर करने का, online test और वर्कशीट प्रिपेयर करने का। तो मैं online test लेना चाहती हूँ, तो मैं online test पे टैप करूँगी। तो यहाँ पर टेम्पलेट पूछ रहा है, मैथ्स टेस्ट डाल देते हैं, टेस्ट पेपर नेम, तो टेस्ट पेपर नेम में मैं डाल देती हूँ मैथ्स क्लास टेस्ट। इसके बाद ये पूछ रहा है क्लास एंड सब्जेक्ट, तो सेलेक्ट मॉड्यूल। इसमें डिफरेंट बोर्ड्स आपको मिल जाते हैं। मैंने Polytechnic स्टूडेंट्स के लिए क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर कर रहा है और इनका सिलेबस ट्वेल्थ के सिलेबस से मिलता जुलता है। मैं इंटीग्रेशन का टेस्ट ले रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर सीबीएसई बोर्ड का सेलेक्ट कोर्स में ट्वेल्थ क्लास सेलेक्ट कर लिया है और सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिया मैथमेटिक्स। तो ये हो गया है, ओके। इसके बाद देखिए इसमें मैनुअल जो दिया हुआ है, इसमें आपको सारे क्वेश्चन जो ऑटोमेटिकली फीड हैं वो दिखाएगा। आप आई विल ऐड क्वेश्चंस में भी टिक कर सकते हैं, तो इसमें आप अपने क्वेश्चंस यहाँ पर को डाल सकते हैं। मैनुअल में भी आपको क्वेश्चन ऐड करने का ऑप्शन देता है, अभी आप आगे देखिएगा। टाइम अलाउड में आप लिख देंगे कितनी ड्यूरेशन का आप ये पेपर रखना चाहते हैं। सिक्सटी मिनट्स का मैं रखना चाहती हूँ। यहाँ पर अगर आप री अटेम्प्ट करने के लिए बच्चों को ऑप्शन देना चाहते हैं तो इसे भी टिक कर दीजिए। मैं नहीं कर रही हूँ अभी इसे। क्विज़ स्टार्ट डेट टाइम, तो मैं यहाँ पर क्विज़ स्टार्ट डेट डाल दी मैंने 25 जुलाई। तो ये जो है यहाँ पर टाइम सेट करने का आ गया, जैसे मैं एक बजे से टेस्ट लेना चाहती हूँ तो ये मैंने टाइम डाल दिया एक पी एम, सेट हो गया टाइम। ख़त्म किस समय होगा, दो बजे में टेस्ट ख़त्म हो जाए ये चाहती हूँ। पहले डेट लेंगे हम 25 जुलाई, सेट किया और फिर इसका टाइम ले लिया मैंने दो बजे का, तो ये हो गया हमारा दो पी एम पे टेस्ट हमारा एंड हो जाएगा। वन आवर हमने ड्यूरेशन रखी है। जनरल इंस्ट्रक्शंस, आप यहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शन देने हैं वो टाइप कर सकते हैं। अभी मैं कुछ नहीं डाल रही हूँ, ट्रायल है क्योंकि ये केवल एग्जाम्पल के लिए। तो I have read the and agree to the terms of uses in this test generator, तो सेव एंड कंटिन्यू पे जाएंगे। तो ये हमारा हो गया है। सेकंड स्टेप में आ गए हम ऐड क्वेश्चन ब्लूप्रिंट। तो यहाँ पर को हम अपने पेपर का क्या ब्लूप्रिंट रखना चाहते हैं, कितने सेक्शंस रखना चाहते हैं, कितने क्वेश्चंस रखना चाहते हैं, हर क्वेश्चन को कितने मार्क्स देना चाहते हैं, वो हम यहाँ पर सेट करेंगे। तो टेस्ट पेपर में अभी ज़ीरो क्वेश्चंस हैं, तो मैं यहाँ पर ऐड क्वेश्चंस में जाऊँगी और इसमें दिया हुआ है, देखिए आप आपको चूँकि मैंने सी बी एस ई का सिलेबस सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे N C E R T book से लेना चाहते हैं या N C E R T exemplar से लेना चाहते हैं या ऑल सारे ही क्वेश्चंस इस टॉपिक के लेना चाहते हैं, मैं ऑल पे टिक कर दिया। चैप्टर, जिस भी चैप्टर का आप टेस्ट लेना चाहते हैं, integrals, select question type M C Q अभी मैं डाल रही हूँ online test में, select weightage very short answer और ऑप्शनल डिफ़िकल्टी लेवल भी दिया है, आप चाहें तो रिमेंबरिंग पर ही आ रहा है क्योंकि मैंने एम सी क्यू डाला है तो यही आएगा। आ, इसके बाद देखिए दिखा रहा है कि इस टॉपिक पे 479 क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। रिपीट नहीं करने मुझे क्वेश्चंस, मैं हटा दूंगी। तो अब 426 क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, इसमें से मैं कितने मार्क, कितने क्वेश्चंस मुझे चाहिए। तो जैसे वन आवर का पेपर मैंने लिखा है तो मैं एम सी क्यू बीस रख देती हूँ, उसमें बीस एम सी क्यू और एक क्वेश्चन एक मार्क का कर देती हूँ। तो अब मैं कर दूँगी ओके, ठीक है। तो ये मेरा क्वेश्चन पेपर का ब्लूप्रिंट हो गया। मैं एक ही सेक्शन अभी बना रही हूँ, आप चाहें तो ऐड सेक्शन बी सी और भी इसमें सेक्शंस ऐड कर सकते हैं। तो इसको मैं सेव कर देती हूँ और नेक्स्ट पे हम पहुँचते हैं। तो ये कह रहा है कि यहाँ पर को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए क्योंकि ये चीज़ फिर दोबारा नहीं हो पाएगी स्टेप थ्री पर जाने के बाद। तो अच्छी तरह से इसे चेक करके ही आप येस कीजिए। ट्वेंटी क्वेश्चंस दिए हैं मैंने ट्वेंटी मार्क्स के, तो ये हो गया येस, ठीक है। तो ये मेरे क्वेश्चंस आ गए। अब मुझे इसमें से ट्वेंटी क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं। मान लीजिए ये फर्स्ट क्वेश्चन ये है, अगर ये आपको क्वेश्चन ठीक लग रहा है तो सही हो गया, अदरवाइज़ आप इसे रिप्लेस भी कर सकते हैं। ये रिप्लेस करने का भी ऑप्शन है यहाँ पर को, तो इसमें आपको कोई दूसरा क्वेश्चन मिल जाएगा, इससे मैंने ये रिप्लेस कर दिया। ऐसे ही अगर आप फिर इसे दूसरा क्वेश्चन है, अगर ये आपको ठीक लग रहा है तो सही है, आप रिप्लेस विद my question भी कर सकते हैं, आप अपना क्वेश्चन भी इसमें अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं ये नहीं करना चाह रही हूँ, मैं इसी को रिप्लेस। अभी एग्जाम्पल के तौर पर मैं सारे क्वेश्चंस यही सेलेक्ट कर लेती हूँ। तो ये मेरे आ गए हैं नाइनटीन ट्वेंटी क्वेश्चन। तो मैं आ जाऊँगी क्रिएट क्विज़ में। तो test paper quiz created successfully, हमारा क्विज़ कंप्लीट हो चुका है, मैंने पेपर बना लिया है। तो ये मैथ्स क्लास टेस्ट आपको दिखा रहा है, देखिए जुलाई 25 से स्टार्ट होगा ये एक बजे से दो बजे के बीच। यहाँ पर को इसका क्विज़ का लिंक भी आप यहाँ से ले सकते हैं और इस लिंक को शेयर लिंक वाया व्हाट्सएप करने का ऑप्शन है, जो हम ज़्यादातर व्हाट्सएप के थ्रू ही बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो यहाँ से हमने इस लिंक को बच्चों को शेयर कर देना है, ठीक है। तो जब हम शेयर करेंगे तो बच्चे वहाँ से ओपन करेंगे, पेपर अटेम्प्ट करेंगे, तो हमारे पास उनका रिज़ल्ट शो होने लगेगा। जैसे एक मेरे पास एग्जाम्पल है जो मैंने बच्चों का टेस्ट लिया था, ये है। तो मैं रिज़ल्ट पे गई और ये मुझे सारे स्टूडेंट्स के अपने नेम, उनके द्वारा जितना स्कोर किया गया है, उनके मार्क्स, ये सभी शो हो रहे हैं। तो एक बार आपने क्वेश्चन पेपर क्रिएट कर लिया, आपको तुरंत आपको रिज़ल्ट मिल जाना है। तो ये तो फ्रेंड्स ये तरीका था जो मैंने अपने स्टूडेंट्स के साथ अप्लाई किया और मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला। मेरे स्टूडेंट्स का पार्टिसिपेशन भी अच्छा रहा क्योंकि आसान है इस टेस्ट को अटेम्प्ट करना। आगे भी अगर मैं इस तरह की कोई नई चीज़ें सीखती हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.